हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप दोस्तों? आज आपको बताएंगे कि बहुत बड़ी जानकारी pf की, जो आप अपना pf का पैसा निकाल पाओगे उससे। अब pf का पैसा कैसे निकालना है ये हम आपको बताएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए जानकारी है दोस्तों। अगर आप भी किसी कंपनी या संस्था में काम करते हो तो दोस्तों आप भी अपना pf का पैसा एडवांस में निकाल सकते हो। ऑन ड्यूटी पर मैं जो आपको बोल रहा हूँ आपको ध्यान देना है। यहाँ पर आपको एक यहाँ दिखा रहा हूँ मैं, यहाँ पर एक फॉर्म भरा था PF advance claim जो हम किया था और यहाँ से सबमिट सक्सेसफुली यूनिफाइड पोर्टल पर हमने अपलोड कर दिया है। मतलब कि हमने फॉर्म भरा था pf advance का। तो दोस्तों आप भी अपना ऑन ड्यूटी पर भी pf का पैसा एडवांस में निकाल सकते हो, क्योंकि कभी ना कभी भी आपको भी ये ज़रूरत हो सकती है, कभी ना कभी आपको भी pf का पैसा निकालने की इमरजेंसी में ज़रूरत हो सकती है। तो ऐसा कैसे करें कि हम ऑन ड्यूटी पर ही हमारा pf का पैसा निकालें, तो यही हम जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। 2024 के रूल के अनुसार बताएंगे कि आप ऑन ड्यूटी पर आप अपना क्लेम का पैसा कैसे निकाल सकते हो pf advance का, ठीक है, फॉर्म 31 भरकर। तो दोस्तों आपसे बस छोटी सी गुजारिश है, आपको वीडियो के अंत तक पूरा बने रहना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe जरूर कर लेना, हम pf से संबंधित वीडियो डालते हैं जो आपकी पूरी हेल्प करती है। तो चलिए pf का पैसा निकालना आपको सिखा देते हैं। आपको गूगल पर आ जाना है। जैसे ही आप गूगल पर आते हो तो फिर आपको करना क्या है, यहाँ से आपको गूगल पर epfo टाइप करना है। epfo जैसे टाइप करते हैं तो यूएनए नंबर लिखा आता है, उस पर जैसे ही आप क्लिक कर देते हो तो साइट आपके सामने प्रॉपर इस प्रकार से खुलती है, यूनिफाइड पोर्टल, ठीक है। तो यूनिफाइड पोर्टल के ऊपर आपको यहाँ पर यूएनए नंबर डालना होता है, यहाँ पर आपको एक पासवर्ड डालना होता है। ये कैप्चा जो आपको नजर आ रहा है इस कैप्चा को आपको इस जगह पर डालना होता है, साइन इन पर क्लिक करना होता है। उसके बाद आपको लॉगिन फैक्टर का एक मैसेज आता है, ओटीपी आता है आपके मोबाइल नंबर के ऊपर जो आधार कार्ड के साथ लिंक है, उसको डालकर आप अपना लॉगिन होते हो, ठीक है। अगर आपका ये इस प्रकार से नहीं आ रहा है तो आप फॉरवर्ड पासवर्ड कर लेना, फॉरवर्ड पासवर्ड से नया पासवर्ड बना लेना, ठीक है ना। तो यहाँ से ये हमारे पास आ चुका है। तो चलिए यहाँ से फटाफट हमारा लॉगिन करने का जो प्रोसेस है उससे लॉगिन होते हैं। यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, इस जगह पर आपको जो दिख रहा है यहाँ पर हमारा जो एक वन टाइम पासवर्ड होता है जो हमारे आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है ना, उसके ऊपर आया है, उसको हम यहाँ पर इस जगह पर डाल देंगे। कैप्चा आपको नजर आएगा, इस कैप्चा को यहाँ डालेंगे और यहाँ पर सबमिट का एक ऑप्शन दिखता है, इस पर हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। आपको दोबारा समझ में समझा रहा हूँ मैं आपको, तीर के निशान से यहाँ पर आपको डाल देना है और आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। चलिए फटाफट हम यहाँ से सबमिट करके यहाँ से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल जाता है। अब यहाँ से सब कुछ मैं लाइव एकदम डाल चुका हूँ। सबमिट पर मैं यहाँ से क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही सबमिट पर मैं क्लिक करूँगा तो फॉर्म जो ऑप्शन होता है अपना लॉगिन कुछ इस प्रकार से हो जाता है प्रॉपर, ठीक है। यहाँ से फॉर्म का जो ऑप्शन है ऑनलाइन सर्विसेज जो आपको दिख रहा है, यहीं से सर्विस हमको मिलती है pf का पैसा निकालने की। इस ऑप्शन पर जैसे ही मैं क्लिक करता हूं तो ऑप्शन आ जाता है क्लेम जो करने का जो ऑप्शन है फॉर्म इकतीस उन्नीस दस सी एंड दस डी, ठीक है। तो चलिए यहाँ से फटाफट मैं इस ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूं। तो प्रॉपर जो हमारा फॉर्म है pf advance का वही हम भरेंगे यहाँ से। तो उससे पहले आपको यहाँ पर एक बैंक अकाउंट नंबर डालने का ऑप्शन आता है, उस पर अकाउंट नंबर डाल देना है अपना बैंक का।
वेरीफाई ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ये सब कुछ करके आगे बढ़ते हो, वेरीफाई पर क्लिक कर देते हो, तो यहाँ पर येस और नो का ऑप्शन आता है। तो ग्रीन कलर का येस पर आपको क्लिक कर देना है। मैं आपको दिखा
दोस्तों फिर यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जो भी आपने अकाउंट नंबर डाला है तो यहाँ पर राइट का निशान आ जाएगा ग्रीन कलर में, इसका मतलब आपका एकदम अकाउंट एकदम सही है। फिर आपको दोस्तों यहाँ पर प्रोसेड फॉर ऑनलाइन क्लेम का एक ऑप्शन दिखता है, इस पर आपको क्लिक कर देना। तो चलिए फटाफट मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों pf विड्रॉल फॉर्म आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल जाता है और यहाँ पर लिखा आता है I want to apply for, ठीक है। तो यहाँ पर एक आपको ऑप्शन दिखता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होता है। जैसे आप सेलेक्ट क्लेम ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपके सामने क्लेम के ऑप्शन आ जाता है कि आप एडवांस निकाल रहे हो, फुल एंड फाइनल निकाल रहे हो, तो उस हिसाब से फॉर्म आपका खुलता है। तो चलिए यहाँ पर क्लिक करके हमारा एडवांस का हम निकालेंगे। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि अभी ऑन ड्यूटी पर आप जब pf निकालते हो तो एडवांस ही आपका निकलता है। एक्सिडेंट अगर आपका डला होता है, दो महीने हो गए आपको काम छोड़े हुए, तो जाके ही आप अपना pf का पूरा पैसा निकाल पाते हो फुल एंड फाइनल। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। पहले तो दोस्तों आप इस फॉर्म को देख लीजिए, इस फॉर्म को हमको भरना होता है प्रॉपर और तब जाके हम हमारा pf का पैसा आराम से निकाल पाते हो, ठीक है। पहले तो इसका परफॉर्म आप आराम से देख लीजिए, ये पूरा फॉर्म खुल चुका है, इसको हम भरेंगे। लेकिन जब इसको भरेंगे हम इसको जूम कर कर दिखाएंगे, तो यही ऑप्शन आपको जो भी है ये सभी आपको जूम करके मैं दिखाऊंगा ताकि आपको सही समझ में आए, फॉर्म भरना आप आराम से सीख जाओगे, ठीक है। तो चलिए इसको मैं जूम करता हूँ और आपको भर के दिखाता हूँ फॉर्म। पहले तो दोस्तों आप यहाँ से समझ लीजिए फॉर्म को भरने का तरीका। यहाँ पर सेलेक्ट सर्विस जो लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर आप जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ से मेंबर आईडी का चयन करना होता है आपको कि आप अपना, अपना जो pf का पैसा निकाल रहे हो वह किस मेंबर आईडी से आप निकाल रहे हो, ठीक है। तो उसके लिए आपको यहाँ सेलेक्ट सर्विस का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करते हो तो मेंबर आईडी आपकी आ जाती है। अगर आपने एक कंपनी, दो कंपनी, तीन कंपनी, चार कंपनी में काम किया है तो वो सभी आपको नज़र आ जाती है। तो किससे आपको pf का पैसा एडवांस का निकालना है तो वही आईडी आपको सेलेक्ट करना है। हमने एक कंपनी में ही काम किया है तो वह आपको नज़र आ रही होगी, तो मैं उसको ही सेलेक्ट करूँगा। मेरा तो एक यहाँ नज़र आ रहा है, मैं उसको ही सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक करके उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, जिसको हम मेंबर आईडी भी बोलते हैं। अब दोस्तों आपको मैं यहाँ से दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपको ध्यान देना है, यहाँ पर हमारा मेंबर आईडी है जो सेलेक्ट हो गया है, ठीक है, और pf का एडवांस का पैसा हम निकाल रहे हैं इकतीस नंबर का फॉर्म भर के, ठीक है। जस्ट नीचे आपको दिखेगा जिस उद्देश्य के लिए आप अपना अग्रिम की आवश्यकता है, मतलब कि किस पर्पज़ के लिए आप निकाल रहे हो, तो वो पर्पज़ आपको सेलेक्ट करना होता है। तो यहाँ से क्या पारा होता है, यहाँ लिखा हुआ ना सेलेक्ट एडवांस पारा, तो एडवांस में एक पारे होते हैं जिनके अनुसार ही आप अपना pf का पैसा निकाल पाते हो, तो वह पारा आपको सेलेक्ट करना होता है। ज़्यादातर जो अच्छा पारा होता है वह इनलेस का होता है, हर मंथ में आप भर सकते हो एक मंथ के बाद, ठीक है। तो इसको मैं सेलेक्ट करूंगा इस ऑप्शन से, सेलेक्ट एडवांस पारे पे क्लिक करके, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। दोस्तों निजी पहचान को ध्यान में रखते हुए हम यहाँ पर फॉर्म भर रहे हैं और इनलेस ऑप्शन हमने चुन लिया है। तो इनलेस ऑप्शन एक बीमारी का पर्पज़ होता है, इससे क्या है आपका पारा से जो सेलेक्ट करते हो तो pf का पैसा कम से कम फंसता है, मतलब कि आपका रिजेक्ट नहीं होता है ज़्यादातर और निकल जाता है, ठीक है। तो अगर आपकी डिटेल सही होती है तो यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। तो चलिए यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और हमने ये सेलेक्ट कर लिया। अब आवश्यक अग्रिम की राशि, मतलब आपको कितना पैसा एडवांस में चाहिए तो वह रकम हमको भरनी होती है। एडवांस में ये रूल होता है कि आपको कितना पैसा चाहिए, ठीक है, वह आपके pf ऑफिस के ऊपर डिपेंड करता है। वो आप जितना भी भर दोगे तो वो अपने अनुसार भेजता है। इलनेस ऑप्शन के अंदर आप एम्प्लॉय का जो शेयर होता है उसी को आप निकाल पाते हो, तो एम्प्लॉय के अंदर जितना भी पैसा होता है एंट्री में वही आप निकाल पाओगे। तो चलिए यहाँ से मैं उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ कि मुझे कितने पैसे की ज़रूरत है। दोस्तों यहाँ से मैंने ये सब कुछ सेलेक्ट कर लिया है। अब हम यहाँ से एम्प्लॉय का जो एड्रेस है तो एड्रेस कैसे आपको सेलेक्ट करना है इस पर आपको ध्यान देना है। जो आपके आधार कार्ड के बैक साइड में जो भी एड्रेस है सेम आपको यहाँ पर डाल देना है इस जगह पर। और इसके बाद आपको सेलेक्ट स्टेट करना है। स्टेट क्या होती है वह भी मैं आपको बता देता हूँ। जो आपका राज्य लगता है उसको स्टेट बोलते हैं, ठीक है। ज़्यादातर लोग समझते हैं वह आप समझ के भर लेंगे, लेकिन यहाँ पर जो कभी-कभी भरता है फॉर्म जिसको समझ में नहीं आता तो उनके लिए मैं बता देता हूँ। एड्रेस जो आपके आधार कार्ड के बैक साइड में है वह आपको डाल देना है, ठीक है। सेलेक्ट स्टेट के लिए आपको राज्य का सेलेक्ट कर लेना है, किस राज्य में आप रहते हो, ठीक है। पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, नागा, जो भी है आपका वो आपको लिख लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट डालना होता है इस जगह पर। उसके बाद आपको एक सिटी डालना होता है जो आपका शहर लगता है, ठीक है। उसके जस्ट बाद आपको यहाँ पर पिन कोड नंबर डालना होता है 6 डिजिट का। अब पिन कोड कहाँ होता है, आपके आधार कार्ड के बैक साइड में आपको पिन कोड नंबर नजर आएगा। तो चलिए मैं यहाँ से भर लेता हूँ सभी डिटेल। दोस्तों यहाँ से हमारा फॉर्म प्रॉपर भर चुका है। अब यहाँ से जो लास्ट चीज़ है उनको ध्यान देना है आपको और सही तरीके से करना है। यहाँ पर एड्रेस वगैरह सब कुछ डाल दिया है। अब यहाँ से upload scanned copy of cheque and passbook आपको दिख भी रहा हो, इसके अंदर आपका या तो चेक ले लेना या पासबुक ले लेना, इन दोनों में से एक का चयन करना है आपको और उसका फोटो आपको खींचना है लगा। उसके बाद आपको यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करके उसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आप डायरेक्ट भी लगा सकते हो चूज फाइल पर क्लिक करके, या फिर आप पहले से फाइल मैनेजर में आप डाउनलोड कर लेना अपना जो भी। और उसके बाद आपको उसका साइज है जो मैं बता देता हूँ आपको, यहाँ पर लिखा हुआ है 100 के बी से मैक्सिमम 500 के बी, ठीक है। इसको आप पढ़ लेना जरूर, इसके अनुसार ही आपका सेलेक्ट होगा। और यहाँ पर लिखा हुआ है J P G and J P E G के अंदर वह सेलेक्ट होगा आपका, ठीक है। तो चलिए यहाँ से हम इसी रूल के अनुसार फॉलो करते हैं और उसका जो भी आप चेक लगाते हो, पासबुक लगाते हो, उसके अंदर बैंक I F S C code वगैरह सभी नजर आना चाहिए। यहाँ पर आप सही सेलेक्ट करते हो 100 के बी या मैक्सिमम 500 के बी के अंदर इसी साइज के अंदर रखते हो तो जेपीजी और जेपीईजी के अंदर तो आपका सेलेक्ट होगा, नहीं तो आपका सेलेक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर सेलेक्ट नहीं होता है तो यहाँ रेड कलर का मैसेज आता है, वो रेड कलर का मैसेज का मतलब है आप दोबारा अपनी पासबुक को लगाइए, ठीक है, ये याद रखना है। तो चलिए मैं यहाँ से चूज फाइल पर क्लिक करके अपना सेलेक्ट करता हूँ पासबुक को।
दोस्तों मैं यहाँ से आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर हमारी पासबुक सेलेक्ट हो चुका है, आपको दिखा देता हूँ यहाँ से। और यहाँ पर लिखा है कि जेपीजी के अंदर हमने हमारी पासबुक लगाया है और यहाँ सेलेक्ट हो चुकी है। व्यू ऑप्शन पर क्लिक करके आप देख भी सकते हो और अपने अनुसार आप चेक कर लेना, ठीक है, व्यू पर क्लिक करके। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन आपको नीचे की तरफ दिखता है फॉर्म भरने का। यहाँ पर दोस्तों एक गाइडलाइन होती है epfo की, उसको आपको फॉलो करते हुए यहाँ पर आप चौकर पर आपको क्लिक करना होता है। जब इस पर आप क्लिक करते हो ब्लू कलर में हो जाता है ये कलर और यहाँ पर लिखा जाता है गेट आधार ओटीपी, तो उस ऑप्शन पर क्लिक करके आप ओटीपी भेजते हो। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ चौकर पर।
यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा गेट आधार ओटीपी का ऑप्शन आ गया है, ठीक है, आपको दिख भी रहा होगा। अब दोस्तों इस ऑप्शन पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो हमारा जो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है ना, उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को हमको डालने का ऑप्शन आता है, उस ऑप्शन पर डालने के बाद हम हमारा फॉर्म भर देते हैं, यूनिफाइड पोर्टल पर अपलोड कर देते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो ओटीपी हमें पहुंच चुका है हमारे मोबाइल नंबर पर और सक्सेसफुल ओटीपी हमें आ गया है। और दोस्तों इस ओटीपी को हम यहाँ पर इस जगह पर डाल देंगे। अगर ओटीपी आने में लेट हो जाता है, आपको 10 मिनट से ज़्यादा हो जाता है, तो रिसेंट ओटीपी वाला ऑप्शन जो आपको दिख रहा है इस पर दोबारा क्लिक कर देना, ओटीपी दोबारा मंगवा लेना। अब ओटीपी हम एंटर ओटीपी आधार ओटीपी जहाँ लिखा हुआ है यहाँ पर डाल देंगे और validate OTP and submit claim form पर यहाँ पर क्लिक कर देंगे। तो चलिए फटाफट मैं ओटीपी अपना डाल देता हूँ। दोस्तों मैं आपको यहाँ से दिखा भी देता हूँ, ओटीपी मैं डाल चुका हूँ। एंटर ओटीपी वाले ऑप्शन पर validate OTP and submit claim पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो हमारा जो फॉर्म है यहाँ पर ओटीपी हैज़ बीन वेरीफाइड हो चुका है और PF एडवांस का जो क्लेम है आपको दिख भी रहा होगा, एडवांस क्लेम, ठीक है। आपको अगर सही तरह से नहीं दिखता है तो मैं आपको ऐसे दिखा देता हूँ, ये इस ऑप्शन से, ठीक है। ये यहाँ पर ओटीपी वेरीफाइड हो चुका है और यहाँ से एक ऑप्शन लग, लगा आ रहा है कि PF advance claim form submit successfully unified portal, ठीक है। तो यूनिफाइड पोर्टल पर हमारा फॉर्म लग लग चुका है। क्लिक here view PDF पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ से पीडीएफ भी उसका डाउनलोड हम कर सकते हैं कि हमने कौन सा फॉर्म भरा है, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप भी अपना pf ka paisa advance का इस प्रकार से निकाल सकते हो। पूरा प्रोसेस मैंने इस वीडियो में बताया है, पूरा समझाया है। तो दोस्तों इसमें ज़्यादा कोई झंझट नहीं है। अगर आपकी केवाईसी हुई पड़ी है, केवाईसी अप्रूव्ड है और वेरीफाइड कर रखी है, अप्रूव कर रखी, तो आप आराम से अपना pf ka paisa निकाल सकते हो। किसी प्रकार की कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।